दोस्तों सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की playlist में अब हम बात करने जा रहे हैं White Box Testing, जिसको हम Structural Testing भी कहते हैं। इसलिए मैंने लिख दिया क्योंकि एग्जाम में कभी-कभी पूछ देता है Structural Testing बताओ, तो यार नहीं पता रहेगा तो कंफ्यूज होगे वहाँ पे, तो भाई पता होना चाहिए ना। अगर आप playlist नहीं एक्सेस कर पा रहे हो, बहुत सारी और भी Video मैंने अपलोड की है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, नोट्स का भी लिंक अवेलेबल है। नोट्स आप एग्जाम के पहले रिवीजन के लिए यूज कर सकते हो, पढ़ने के लिए भी यूज कर सकते हो। चैनल पर नए हो तो ऐसे इंटरेस्टिंग Video के लिए सब्सक्राइब करो, लाइक करो, दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि उनकी भी हेल्प हो और इस Video को एंजॉय करो। दोस्तों अब बात करने जा रहे हैं सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की playlist में फंक्शनल टेस्टिंग के बारे में, जिसको हम ब्लैक बॉक्स टेस्टिंग कहते हैं। तो ये जो होती है क्या होती है इसके बारे में अच्छे से समझने जा रहे हैं, तो ध्यान देना एग्जाम में फंक्शनल टेस्टिंग भी काफ़ी बार पूछ लेता है, तो कंफ्यूज मत होना, ब्लैक बॉक्स ही लिख के आना भाई, ठीक है। तो चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना, Video को एक लाइक जरूर करना, ठीक। चलो तो इस Video को हम लोग शुरू करते हैं। तो हम बात करते हैं Structural Testing, और जिसको कहते हैं हम White Box Testing भी कहते हैं। तो कहीं आपसे पूछ ले Structural Testing क्या होता है, तो आप समझ जाइएगा कि White Box Testing के ही बारे में बात किया जा रहा है, ठीक है। तो White Box Testing is software testing technique in which internal structure design and coding of software are tested to verify flow of input output, uh, and to improve design, usability and security. अब देखो ये एक तरह की software टेस्टिंग टेक्निक होती है, ठीक है। इसकी मदद से भी हम टेस्टिंग वगैरह ही करते हैं। इसमें हम internal structure, design and coding जो सॉफ्टवेयर की होती है ना, internal structure, design and coding होती है, उन सभी चीज़ों को यहाँ पे हम लोग टेस्ट करते हैं और वेरीफाई करते हैं कि जो भी इनपुट आउटपुट चीज़ें हैं वो अच्छे से वर्क कर रही कि नहीं कर रही हैं, जो भी डिज़ाइनिंग होती है उसे इम्प्रूव, जो भी सिक्योरिटी वगैरह होती है उसे इम्प्रूव करना, ये काफ़ी चीज़ें आपकी White Box Testing के अंदर आती हैं, ठीक। अब देखो in white box testing, uh, code is visible to tester, so it is also called clear box testing. अब देखो व्हाइट बॉक्स इसलिए कहा जाता है क्योंकि सभी चीज़ें यहाँ पे दिख रही होती हैं। होता है ना कि सफ़ेद कपड़े पर अगर हम कोई सफ़ेद कपड़े पर अगर दाग लग जाता है तो विजिबल होता है ना अच्छे से। यही चीज़ यहाँ पर भी है कि White Box Testing में सभी चीज़ें विजिबल होती हैं, यानी कि कोडर आपके कोड को देख सकता है और वहाँ सभी चीज़ अब देख सकता है तो आसानी से चेंजेस वगैरह कर सकता है। और ये जो White Box Testing है ना, यहाँ पर आपको कई नाम देखने के लिए मिलते हैं इसके, जैसे कि clear box testing, open box testing, transparent, code based testing, glass box testing, ये काफ़ी नाम से इसे बुलाया भी जाता है। तो I hope की चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। Structure based testing technique is also known as white box and glass box testing technique because here the tester require knowledge of how the software is implemented, how it works.
अब देखो, इसे white box and glass box testing इसलिए कहते हैं क्योंकि यहाँ पर टेस्टर की एक रिक्वायरमेंट होती है, यानी कि उसे नॉलेज रहना चाहिए कि ये सॉफ्टवेयर की इंप्लीमेंटेशन कैसे है, यानी कि जो भी मॉड्यूल में कोड है इसे इंप्लीमेंट कैसे किया गया, इंटीग्रेट कैसे किया गया, ये सभी चीज़ उसे पता होनी चाहिए और कैसे ये सॉफ्टवेयर काम करता है ये सभी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। अब फॉर एग्जांपल के लिए व्हाट्सअप जैसी एप्लीकेशन आप बना रहे हैं, कोई एक चैटिंग एप्लीकेशन बना रहे हैं, तो एटलीस्ट टेस्टर को इतना पता होना चाहिए कि एप्लीकेशन बनती कैसे है, इन एप्लीकेशन में कौन सी लैंग्वेज यूज करके कोडिंग की गई है, जावा या कोटलिन यूज किया गया है, बैकएंड पे क्या फायरबेस वगैरह यूज किया गया है डेटाबेस से डेटा फेच करने के लिए, एपीआई वगैरह क्या यूज की गई है, एपीआई कॉन्सेप्ट क्या होता है, ठीक है, कौन कौन सी लाइब्रेरीज वगैरह यूज की गई हैं, तो काफ़ी चीज़ें यहाँ पे देखनी होती है, उसे एक्सएमएल वगैरह आनी चाहिए, ठीक है, अगर फ्लटर से बनाया गया एप्लीकेशन तो फ्लटर वगैरह जैसी टेक्नोलॉजी का कोड डार्ट वगैरह आनी चाहिए, तो काफ़ी चीज़ें उसे पता होनी चाहिए पहले से, तो ये होता है, ठीक है। In white box testing the tester is concentrating on how the software does it, okay. तो ये सभी चीज़ें होती हैं। I hope कि आपको White Box Testing इतना दो पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। थर्ड पे क्या है, it is one of, uh, two part of box testing approach to software testing, its counterpart black box testing, ठीक है। ये जो है फर्स्ट पार्ट है, जो व्हाइट बॉक्स है फर्स्ट पार्ट है ये, अरे दूसरा जो है ना इसका, ये एक ब्लैक बॉक्स टेस्टिंग है, ठीक है। Involve testing from an external और, uh, एंड यूजर पर्सपेक्टिव, ठीक है। जो ब्लैक बॉक्स होता है ना, ये एक्सटर्नल या end user type perspective type की टेस्टिंग वगैरह होती है, ये इंटरनल लेवल पे नहीं होती है, ठीक। On the other hand white box testing is software engineering is based on inner working of an application and revolves around internal testing. यानी इंटरनल लेवल पे जो टेस्टिंग होती है वो आपकी व्हाइट बॉक्स में होती है, और जो एक्सटर्नल लेवल पे होती है वो आपकी ब्लैक बॉक्स में होती है, ठीक। अब देखो, code optimization by finding hidden hidden errors, code का ऑप्टिमाइजेशन इसमें किया जाता है अच्छे से, जो भी हिडन एरर्स वगैरह होते हैं यहाँ पे मिल जाते हैं। White box test cases can be easily automated. जो टेस्ट केसेस, देखो जो भी हम सॉफ्टवेयर की टेस्टिंग करते हैं ना, उसके लिए टेस्ट केसेस लिखते हैं, और जो टेस्ट केसेस होते हैं ना उसे हम बहुत ही आसानी से यार ऑटोमेट कर सकते हैं, ठीक है। तो अब इसका बात करते हैं White Box Testing के कुछ टेक्निक्स होती है। तो क्या क्या टेक्निक्स होती है, एक होता है statement coverage, decision coverage and multiple condition coverage. तो ये तीनों काफी इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान समझना। और देखो व्हाइट एंड ब्लैक बॉक्स जो है ना, ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफी इंपॉर्टेंट है, इसे भी ध्यान से समझना आप लोग। तो ये देखो, testing every possible statement in the code is executed at least once, एक टाइम तो एग्जीक्यूट होता ही होता है, ठीक। टूल्स क्या यूज होता है, कैन टाटा प्लस प्लस, ये तरह की टूल्स है, टेस्टिंग टूल्स है, इसे इंटरनेट पर सर्च करेंगे तो आपको मिलेगा, इसके बारे में अच्छे से पढ़ सकते हैं वहाँ पे, ठीक है। तो एक टूल्स होता है जिसकी मदद से हम टेस्टिंग करते हैं, ठीक है। डिसीजन कवरेज में क्या होता है, testing every possible decision condition like if else, for loop and other conditionals loop in the code is executed at least one. एक बार तो जरूरी जरूर ये चेक करता है, डिसीजन के अंदर जो होता है ना, ये एटलीस्ट एक बार जरूरी कंडीशन चेक करता है। हम कंडीशन लगाते हैं ना कोडिंग में, आप कोड किए होंगे तो पता होगा if else loop वगैरह काफ़ी चीज़ें लगाते हैं, तो एटलीस्ट एक टाइम तो ये टेस्ट वगैरह तो करता ही करता है कि कहीं लूप इनफाइनाइट तो नहीं चला जा रहा है, आप जो if else की कंडीशन लगाए कहीं गलत तो रन नहीं कर जा रहा है, जो आप एल्स में लगाए वो इफ में चला जाए, जो इफ में लगाए वो एल्स में चला जाए, तो ये काफ़ी चीज़ें वहाँ पे टेस्ट की जाती है। ठीक, अब देखो टूल जो होता है टी कैट एंड पाथ का यूज किया जाता है, यहाँ पे जो टूल्स होता है ये वाला यूज किया जाता है। ठीक, अब देखो मल्टीपल कंडीशन कवरेज में क्या होता है, in this testing we ensure that each entry point of the system is executed once, एक बार होता ही होता है इसमें भी। उसके बाद देखो in the actual development process developers make use of combination of techniques those are suitable for their software application. ठीक है, तो ये काफ़ी चीज़ें हैं White Box Testing टेक्निक की। I hope की चीज़ें आपको समझ में आई होंगी।